आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Excess use of sugar containing foods is a major cause of indigestion, stomach pain, headache और टूथ डिके। जब हम बहुत ज़्यादा शुगर खाते हैं, ऐसी फूड खाते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा शुगर प्रेजेंट होता है, तो ये किस चीज़ का मेन रीज़न होता है इन चारों में से? शुगर जो होता है, अगर हम ढंग से अपने टीथ्स को क्लीन ना करें, इनकी क्लीन ना करें, क्लीनिंग ना करें, तो क्या होता है, बहुत ज़्यादा शुगर की प्रेजेंस से ये शुगर जो होता है एक लेयर फॉर्म कर देती है हमारी टीथ्स पर। हमारे टीथ में जो लेयर बनाती है इसको हम बोलते हैं प्लाक। प्लाक एक clear sticky, clear and sticky layer होती है, स्टिकी लेयर होती है। इस लेयर की वजह से, और ये लेयर जमती कहाँ है, तो ये प्रेजेंट होती है इनेमल पर, क्योंकि इनेमल ही हार्ड पार्ट होता है हमारे टूथ का जो एक्सपोज, इनेमल पर ये लेयर जम जाती है और इस लेयर की वजह से बैक्टीरियाज इस पर फीड करने लग जाते हैं। अब बैक्टीरिया शुगर को फीड करके एसिड बनाते हैं, एसिड में कन्वर्ट कर देते हैं। इस एसिड का क्या फंक्शन होता है, ये एसिड इनेमल लेयर को डिसइंटीग्रेट कर देता है। तो इस वजह से जो इनेमल की लेयर है इसमें छोटे-छोटे टाइनी होल्स होने लगते हैं, जिन्हें हम कैविटी बोलते हैं। तो क्या हो रहा है इधर, अगर हम एक्सेसिव अमाउंट में शुगर ले रहे हैं, ढंग से अपने टीथ को क्लीन नहीं कर रहे हैं, तो उस वजह से टूथ डिके होना लग, होने लगता है। तो यही रीज़न है, मेन रीज़न टूथ डिके का। जब हम अपने टीथ ढंग से क्लीन नहीं करते, शुगर लेते रहते हैं बहुत ज़्यादा, तो उसकी वजह से टूथ डिके हो जाता है। इनडाइजेशन के बहुत सारे मल्टीपल रीजंस होते हैं। Same for stomach pain, stomach pain के लिए भी बहुत सारे रीजंस होते हैं, हेडेक के भी मल्टीपल रीजन होते हैं। बट टूथ डिके जो होता है उसका एक मेन रीजन होता है excessive use of sugar. So the answer is option 4, tooth decay.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।